दोस्तों, अगर आप भी उमेश यादव को एक शानदार खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत और न्यूजीलैंड के बीच शुरू हुई टेस्ट सीरीज के पहले मुकाबले के दूसरे दिन खेल की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें भारतीय टीम की पारी लड़खड़ाते हुए नजर आई। पहले दिन के अंत में श्रेयस अय्यर और RavindraJadeja की बदौलत भारतीय टीम ने जो शानदार स्कोर खड़ा किया था, उसके बाद दूसरे दिन की शुरुआत में न्यूजीलैंड की टीम ने शानदार वापसी करते हुए भारतीय टीम को काफी बड़े झटके दिए हैं। लेकिन इसी बीच भारतीय टीम के उमेश यादव ने एक ऐसा कारनामा दिखाया जिसे देखकर सभी भारतीय खिलाड़ी हैरान हो गए। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं आखिर क्या किया उमेश यादव ने। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, क्या भारतीय टीम पहले टेस्ट मुकाबले में जीत हासिल करने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, कानपुर के ग्रीन पार्क स्टेडियम में खेले जा रहे पहले टेस्ट मुकाबले के दूसरे दिन में भारतीय टीम की शुरुआत ज्यादा खास नहीं रही। हालांकि पहले दिन के खेल में पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने एक मजबूत स्कोर बनाने की तरफ पहल की थी, लेकिन पहले दिन के दूसरे सत्र में पिछड़ने के बाद भारतीय टीम के बल्लेबाज श्रेयस अय्यर और RavindraJadeja ने इस पहल को और भी ज्यादा मजबूत बना दिया था, जिसके चलते भारतीय टीम पहले दिन के अंत तक चार विकेट खोकर दो सौ बावन रन बना लिए थे। इसके बाद दूसरे दिन की शुरुआत में न्यूजीलैंड के गेंदबाजों ने शानदार तरीके से वापसी करते हुए क्रीज पर खड़े RavindraJadeja और श्रेयस अय्यर का विकेट निकालकर भारतीय टीम को काफी बड़े झटके दिए। इसके बाद भारतीय टीम अब अपनी पारी को संभालने में नाकामयाब रही। हालांकि इसी बीच बल्लेबाजी करने के लिए उतरे भारतीय टीम के खिलाड़ी उमेश यादव ने एक ऐसा कारनामा कर दिखाया जिसे देख भारतीय टीम समेत पूरी भारतीय टीम काफी हैरान रह गई। दरअसल भारतीय टीम के आठ विकेट गिर जाने के बाद क्रीज पर मौजूद उमेश यादव और ईशांत शर्मा की जोड़ी स्कोर को बढ़ाने की कोशिश कर रही थी। इसी बीच उमेश यादव ने न्यूजीलैंड के शानदार गेंदबाज जैमिसन की गेंद पर एक शानदार छक्का जड़कर सभी को हैरान कर दिए और उनके इस छक्के की गूंज कीवी टीम के खेमे में ऐसी गूंजी कि सभी खिलाड़ी के पैरों तले जमीन खिसक गई, क्योंकि एक टैलेंटर के तौर पर किसी भी खिलाड़ी से उम्मीद करना मुश्किल होता है वो विपक्षी टीम के सबसे खतरनाक गेंद पर एक ऐसा शॉट मारने में कामयाब हो सके, लेकिन उमेश यादव ने खतरनाक तरीके से शॉट खेलकर सभी को हैरान करके रख दिया। दोस्तों, भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन को देखकर ये साफ नजर आता है कि भारतीय टीम इस खेल को जीत कर ही मानेगी। लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या न्यूजीलैंड के खिलाड़ी खेल में वापसी करते हुए जीतने में कामयाब हो पाएंगे या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।